ढाका मा आगामी फेबरडी 2 देखी फेबराडी आर्च सम्हा आयाजना हुने प्रत्योगिता मा सहभागिता का लागी नेपाली टीम ढाका प्रस्तान गरे को सहॉ यसके सोंबार अखिल नेपाल फुडवल संग एनफा ले एक कारेक्रम का बीच प्रतोगिता का लागी नेपाली टिम लाई विदाई गरे को थियो बंगलादेस मां हुने प्रतोगिता का लागी अखिल नेपाल फुडवल संग एनफा को तर्फवाट अंजना राईर राधी का साक्य लाई रेफरी का निम्ती ढाका जाने तोय भखाये को थियो प्रतोगिता का लागी एनफा ले सोंबा नेपाली युबा टिम लाई बिदाई गर्दा राई राई र साक्य लाई पनी बिदाई गरे को थियो किन नाम हटाईयो भन्ने बारे मां जानकारी नभाय को उनले बताय कीछिन। फेबरी चार मां भूटान विरुदा खेलने सा। नेपाले लिग चरण को अंतिम खेल मां भारत संग फेबरी चार मां खेलने सा। 2018 को फाइनल मां नेपाल बंगलादेश संग एक सुन्य ले पराजित भाय को थियो। 2023 को संसकरण भने सिंगल राउंड रोविन पदतिमा भाय काले बंगलादेश सिर्शस्तार मां रहदै च्याम्पियन बने को थियो। यस अगी का चार संसकरण मधे तिन संसकरण को उपाधी बंगलादेश ले जित्ता और को एक संसकरण भने भारत ले जिते को थियो। नेपाली टीम लोलेदपुर की सारा बज़्जाचारिय को कपतानी मां बंगलादेश उडे को सौ।